वीकेंड सवालों का अंत। आपके सवाल सरश्री के जवाब।
साधना अथवा ध्यान करते वक्त गंध विभूति माथे पर लगाना, विशेष रंग के कपड़े पहनना, अमृत वेला सुबह के समय, स्थान, आसन, दिशा क्या ज़रूरी या महत्वपूर्ण है? मेडिटेशन करते, ध्यान करते, साधना करते, तो ये सवाल है उनका कि ज़रूरी है या महत्वपूर्ण है। इसको समझें कि शुरू में आवश्यक होता है, इंसान का मन चंचल है, जिस आसन पर बैठकर वो टीवी देखता है उसी आसन पर बैठकर जब वो ध्यान करेगा तो संभावना है कि टीवी के ख्याल ज़्यादा आएंगे। तो कहा जाता आसन अलग रहे, मगर वो शेर की खाल लाने की आवश्यकता नहीं है। शेर की खाल, हिरन की खाल ये लाया जाता था, वो जो सिद्धियां प्राप्त कर, शरीर की सिद्धियां प्राप्त करना चाहते हैं उन लोगों के लिए वो आसन सही है। वहां शरीर के अंदर ऊर्जा तैयार की जा रही, यहाँ काम शरीर के परे जो अनुभव है उस पर होता है, वह साधना, वह ध्यान है, वो तेजस्थान। इसलिए आसन कोई भी रखा तो चल सकता है, बट जो ऊर्जा पर काम कर रहे वे ऐसी बीच में खाल रखते ताकि वो ऊर्जा अर्थ न हो जाए, ग्राउंडिंग न हो जाए उसकी, इसलिए बीच में ऐसा आसन रखा जाता था। मगर आपके लिए ये आवश्यक नहीं है। और अलग तरह का वातावरण क्रिएट किया जाता है, विभूति लगाई जाती है, ये सब मन के लिए है कि देखो तुम इस चीज के लिए तैयार हो रहे हो, तो वो भाव आता है। जब मंदिर में आप हाथ जोड़कर खड़े होते वो भाव आता है। पहले घंटा बजाते हो, एक वाइब्रेशन तैयार होती, तो फिर वो विचार नहीं आते जो बाहर करते रहते हो। थोड़े विचार बदल जाते हैं ना, सात्विक विचार आते हैं, प्रार्थना के विचार आते हैं। उस वातावरण ने मदद की ना, मगर ये शुरू में है। बाद में क्या, कहीं पर भी हो तो मंदिर में हो, कहीं पर भी हो मंदिर में हो, क्योंकि मंदिर का अर्थ मन अंदर, मन अंदर जाना सीख जाए तो ऐसा ही आसन हो तो मैं अंदर जाऊंगा, ऐसी जिद नहीं करेगा। ऐसे अगरबत्ती जलाओ तो मैं अंदर जाऊंगा, प्रार्थना करूंगा, ऐसी जिद नहीं करेगा। तो शुरू शुरू में एक वातावरण तैयार करने के लिए तिलक लगाया जाता है, उसको बताने के लिए कि आप तुम मेडिटेशन में जा रहे हो, आप तुम ध्यान में जा रहे हो। ये करना ही उसको उस भाव में तैयार करता है। उसी समय पर, उसी स्थान पर उसी आसन में उसी तरीके से वही ध्यान करते हैं जब, तो मन को इसकी हैबिट पड़ना शुरू हो जाती। जैसे भूख कैसे लगती है आपको? अगर एक बजे खाना खाते हो तो एक बजा नहीं कि लगता भूख लगी है, हैबिट पड़ गई। तो ध्यान की भी हैबिट डालने के लिए, साधना की हैबिट डालने के लिए ये सब चीज़ें बनाई गई। मगर कोई सोचे ये चीज़ें नहीं है तो मैं करूँगा ही नहीं, तो ऐसा मत करना, क्योंकि ये शुरू में हेल्प करती है, बाद में ये चीज़ है नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चलते फिरते भी आप उसी अनुभव में रह सकते हो। अमृत वेला सुबह में जो वातावरण होता है शुद्ध होता है, कि दिन भर लोग चल रहे रास्ते पर धूल उड़ रही है, पूरे वातावरण में कैसी हवा होगी, रात भर कैसे सब धूल नीचे बैठ जाती, ऐसे ही होगा ना। हलचल बंद हो गई तो पूरी रात भर सारी धूल बैठ गई, और फिर सुबह उठकर पर्सन श्वास लेता है तो फ्रेश हवा अंदर जाती है, शरीर भी ताज़ा महसूस होता है। तो वातावरण मदद करेगा। शुरू में ये आवश्यक है। पर्पस आसन का, लेट गए, लेट कर कर रहे हो मेडिटेशन तो नींद आने का खतरा, मगर एक समय ऐसा होगा कि आप लेट कर भी कर रहे हैं तो फर्क नहीं पड़ता। शुरू में आसन उसी तरह रीढ़ की हड्डी सीधी होना आवश्यक है। एक ऐसा आसन जिसमें आप घंटों बैठ पाएं बिना नींद आए, इसलिए ये रूल्स बनाए गए।